नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel A1 classes में। दोस्तों मैं आपका साथी Ankit tiwari एक बार फिर से बजरंग सीरीज लेके मौजूद हूं। दोस्तों तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं किस टॉपिक के बारे में। पहले मैंने पिछली वीडियो में आपका कंप्लीट कराया square and square root, cube and cube root. उसके पहले मैंने आपको कराया एच सी एफ, एल सी एफ। काफ़ी चैप्टर जो लगातार सीरीज चलती हुई चली आ रही है। तो इससे अगला आपका टॉपिक है औसत यानी कि Average. तो आज हम लोग समझेंगे Average के बारे में, कैसे क्या करना है, किस प्रकार से चीज़ें चलती हैं, तो देखते हैं कैसे चलती हैं। ठीक है, तो आज का टॉपिक है हम लोगों का Average. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Average के बारे में। Average क्या होता है, पहले तो आपको पता होना चाहिए Average क्या होता है। तो मान लीजिए जैसे कि मैंने एक पाँच रुपये लिए, जैसे मेरे यहाँ कुछ बच्चे पढ़ने आते हैं, मान लीजिए पाँच बच्चे हैं, उन्होंने कहा मुझे सर मुझे टाफ़ी चाहिए या कंफर्ट चाहिए या मुझे पेन चाहिए। तो उनको जो मैं दूंगा तो एक जैसे कि एक को पाँच रुपये दिए, एक को छः रुपये दिए, एक को सात रुपये दिए, एक को आठ रुपये दिए। ठीक है, तो भैया देखो जिसको पाँच रुपये दे दिए और जिसको आठ दे दिए, आठ वाला तो खुश हो जाएगा कि सर ने मुझे आठ दे दिए, और जो इसको पाँच रुपये दे दिया वो कहेगा कि भैया मुझसे क्या दुश्मनी है सर, आपने मुझे पाँच दे दिए। तो मैंने क्या किया, सारे पैसे को वापस ले लिए। फिर उसके बाद मैंने सभी को पाँच पाँच रुपये बराबर में बांटे, पाँच संख्या में बांटी। तो इससे जो निकल के जो पूरा कलेक्शन आएगा उसी को क्या बोलते हैं, Average बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखिए कैसे करते हैं Average का। पहले बात तो Average क्या होता है, तो Average का एक सूत्र होता है औसत निकालने का, वो होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। जितने भी नंबर होंगे उनको क्या करना है, ऊपर योग, योग करना है, नीचे आपको संख्या करनी। ये एक आपका फार्मूला होता है, पर आपको फार्मूला के हिसाब से नहीं करना, मगर आपको बेसिक मैं क्लियर करा रहा हूं तो आपको कैसे करना। देखिए जैसे कि यहाँ पे आ गया दो चार छः आठ दस का औसत बताइए। ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है, ऐसे क्वेश्चन आपको। देखिए कैसे करते हैं, दो चार छः, तो सूत्र क्या होता है, पदों का योग। तो पदों का योग का मतलब क्या होता है, पहले आप Average लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। Average लिखने के बाद आप सबको क्या लिखा है, पदों का योग, यानी सबका योग करना पड़ेगा। तो दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ प्लस दस, और नीचे क्या करना है, पदों की संख्या, तो गिनिए एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच आएगी तो नीचे पाँच, छः संख्या होंगे तो नीचे छः आ जाएगी। ठीक है, उसके बाद देखिए कैसे करते हैं आपको, तो जोड़िए चार दो छः, छः छः बारह, बारह आठ बीस और बीस दस कितना तीस, और तीस बाई फाइव, फाइव से काटेंगे तो पाँच छक्का तीस। ठीक है, पाँच छक्का तीस। तो देखिए ये तो आपका हो गया पाँच छक्का तीस, तो आपका आंसर कितना आ गया, छः आ गया। ठीक है, तो अब देखिए, पर ऐसे आपको नहीं करना, ऐसे आपको देखिए छोटा आ गया तो आप कर लेंगे भाई, इससे आपको बड़ा आ गया। अब देखो आपको एक अलग से मैं यूनिक ट्रिक बताता हूँ कैसे करते हैं। तो जैसे यहाँ पे लिखा था आपका साफ साफ दो चार छः आठ दस, ठीक है, इसका क्या निकालना था, Average निकालना था, ठीक है। तो Average निकालने के लिए सबसे यूनिक ट्रिक ये होती है कि यहाँ से दो अंक चलेंगे, यहाँ से दो। आपको बस एक चीज इसमें याद रखनी है कि इधर से भी चलेंगे, इधर से भी, जितना इधर से चलेंगे, इधर से दो चलेंगे तो इधर से भी दो चलेंगे, इधर से तीन चलेंगे तो इधर से भी तीन चलेंगे। तो जो आपको मिडिल में जो एक पॉइंट बचेगा यही आपको क्या हो जाएगा, Average हो जाएगा। क्या हो जाएगा, Average, यानी कि औसत। देखिए इससे कितना समय लग रहा है आपको और इस वाले ट्रिक से कितना समय लग रहा, लग रहा है आपको, ठीक है। तो ऐसे करेंगे तो ऐसे भी आप कर सकते हैं, ऐसे आपको समझ में आ रहा तो आप ऐसे कर लीजिए, जो आपको मेथड अच्छा लगेगा उस आप मेथड को अपनाइए, ठीक है, ठीक है। इस प्रकार से एक क्वेश्चन और है मैं आपको देता हूं, जैसे कि आपको करना है तीन छः नौ, आपका यहाँ पे बारह पंद्रह का क्या, क्या निकालना है, Average निकालना है। तो आप सीधे से चाहे इससे इस वाले मेथड से कर लीजिए आप, चाहे आप इस वाले मेथड से कर लीजिए। तो हमारे साथ तो देखो आपको वहाँ पे टाइम एक नंबर से मतलब होता है ना कि उसको दिखाना है पूरा थ्योरेटिकल करके। तो आप ये वाला मेथड लगाइए, ये आपके लिए बेस्ट होगा। कैसे करना है, तो इधर से भी दो चलेंगे, ठीक है, फिर इधर से भी आप दो चलेंगे, बीच में कितना एक अंक बचा नौ, यही आपको क्या हो गया, Average हो गया। चाहे तो आप इस वाले से भी करके देख सकते हैं। कैसे करेंगे देखिए बताते हैं क्या होता है। पदों का योग, तो सबको जोड़ लीजिए, तो सबको जब जोड़ेंगे तो छः तीन नौ, नौ अठारह, अठारह बारह तीस, और तीस और पंद्रह कितना पैंतालीस, और संख्या कितना है, पदों की संख्या एक दो तीन चार पाँच, पाँच ले लिया, पाँच से भाग दिवा दिया, पाँच नौ पैंतालीस, देखिए नौ नौ दोनों से सेम ही आंसर निकल रहा ना। तो आप यहाँ क्यों इतना घुमा के लंबा लेके जाएंगे, आप सीधे सिंपल इससे करिए ना, इससे आप करेंगे आपको मिनी सेकंड में आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा दबा के शेयर कर दीजिए, दबा के लाइक कीजिए। दोस्तों मैंने आपको अभी अभी बिल्कुल जस्ट थोड़ी देर ही पहले आपको समझाया था ऑड नंबर, यानी विषम संख्या आ गई, पांच संख्या आ गई तो आपने बीस से निकाल लिया। अब यहाँ पे चार संख्या आ जाए, छह संख्या आ जाए, आठ संख्या आ जाए, यानी कि सम संख्या आ जाए, तो आप कैसे Average निकालना है तो वो भी सीखते हैं। देखिए कैसे निकालते हैं। जैसे आपका आ गया एक दो तीन चार का औसत बताइए, तो ये इसमें देखिए एक दो तीन चार संख्या, सम संख्या यानी, ठीक है। तो चार में अगर भाई यहां से दो चलेंगे बराबर और यहां से दो बराबर चलेंगे तो भैया बीच में कोई मिडिल अंक नहीं आ रहा है, तो सर कह देंगे आपका मेथड तो गलत है सर। तो ये मेथड गलत नहीं है, मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। तो यहाँ से भी दो अंक चले, यहाँ पे दो अंक चले, तो जो बीच में कुछ नहीं बचा। तो देखिए एक बात समझिए आप, दो और तीन के बीच में एक होता है टू पॉइंट फाइव, यही आपका Average होगा दोस्तों, यही आपका आंसर होगा। कुल मिला के जब छह अंक आएंगे तो जो बीच में पॉइंट में आंसर जाएगा, ठीक है। जैसे कि अगला क्वेश्चन मैं लेता हूं, जैसे आपका आ गया छः पाँच पाँच छः सात आठ, तो इसका क्या करना है, Average ज्ञात करना है, Average. तो Average कैसे निकालेंगे, तो देखिए यहाँ से भी चले आप दो और यहाँ से भी दो चले, बीच में क्या है भाई, छः और सात के बीच में एक संख्या होगी छः पॉइंट फाइव, यही दोस्तों आपका आंसर। तो इस प्रकार से Average को आप इस ट्रिक से निकालेंगे, ना कि उस ट्रिक से पदों का योग बटे पदों की संख्या से, ठीक है। अब आगे हम लोग नेक्स्ट टाइप की बात करते हैं, ठीक है। तो टाइप नंबर टू, तो टाइप नंबर टू क्या कहता है, टाइप टू ये कहता है कि क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, एक से लगा के पूरी जो है तुम्हारी सौ तक के औसत बताइए, एक से लगा के सौ तक का औसत का मान बताइए, ठीक है। जब इस प्रकार का क्वेश्चन आना है तो आपको मैं एक फार्मूला बताता हूँ कैसे करना है। तो फार्मूला ये है, last digit plus first digit by two, ठीक है, ये फार्मूला है, ठीक है। Last digit first digit by two कैसे करना है तो आइए समझते हैं। देखिए जैसे बताया लास्ट डिजिट, तो लास्ट डिजिट का मतलब क्या है, लास्ट डिजिट आपकी कितनी है, सौ है ना, तो सौ ले लीजिए, ठीक। फिर आपको क्या करना है, प्लस लगाना है, प्लस लगा दीजिए। फिर फर्स्ट डिजिट, तो फर्स्ट डिजिट कितनी, एक है, तो एक ले लीजिए, और बाई टू कर दीजिए, तो सौ एक इक्यावन बाई टू, अब इक्यावन बाई सौ एक ये आपका हो गया एक सौ एक बाई टू, और जब इसको आप काटेंगे तो यहाँ पे आपका पचास पॉइंट फाइव के समथिंग आपका आंसर आ जाएगा। तो ऐसे भी एक से लगा के सौ तक आ जाए, एक से लगा के दो तक, दो सौ तक का औसत बताइए, एक से लगा के तीन सौ तक का औसत बताइए, तो आप जैसे इसी प्रकार से आपको करना है, ठीक है। देखिए एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे, एक से लगा के दो सौ तक का औसत बताइए, ठीक है। फटाक से कमेंट बॉक्स में आप क्या करेंगे, कमेंट करके बताएंगे आंसर, ठीक है, कि कितना आंसर आ रहा है। अब देखो ये भी टाइप मैंने बता दिया आपको, सेकंड टाइप भी आपका कंप्लीट हो गया। अब हम लोग बात करने वाले हैं थर्ड टाइप की, ठीक है। देखिए जब मैं जितने टाइप हैं सारे टाइप बताने के बाद आपकी बुक rs agrwal का एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, पूरा कंप्लीट कराऊंगा इसके सेकंड वीडियो में। मैं एक से लगा के पैंतीस सेकंड वीडियो में रहेंगे क्वेश्चन आपके, और पैंतीस से लगा के अठहत्तर थर्ड वीडियो में रहेंगे। पूरे Average का एक एक क्वेश्चन rs agrwal का मैं कंप्लीट कराऊंगा, कोई भी टाइप बचेगा नहीं है हमसे। तो मैंने आपको टाइप वन भी करा दिया, टाइप टू भी करा दिया। अब बात करते हैं टाइप थ्री की। ये है आपका टाइप थ्री। इस तरीके का क्वेश्चन आपका आता है टाइप थ्री में, ठीक है, टाइप थ्री।
तो देखिए क्वेश्चन क्या लिखा है, पाँच क्रमागत। क्रमागत का मतलब क्या होता है? पहले क्रमागत का मतलब ये होता है आपका लगातार। आपको क्वेश्चन में पाँच लगातार संख्याओं का औसत तेईस है तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। दूसरा क्वेश्चन है तीन क्रमागत संख्याओं का औसत छब्बीस है तो छोटी संख्या बताइए। छोटी पूछे, बड़ी पूछे, बीच की पूछे, कोई भी पूछे तो आपको कैसे करना है। तो सबसे पहले मैं बेसिक मेथड बताता हूं आपको। जैसे इसने पूछा पांच लगातार लगातार जो है संख्याओं का औसत तेईस है, तो पांच लगातार संख्या तो पहली संख्या माना, पहली संख्या मानेंगे अल्फा मान लें या एक्स मान लें, दूसरी मानेंगे अल्फा प्लस वन, फिर तीसरी मानेंगे अल्फा प्लस टू, फिर अल्फा प्लस थ्री, फिर अल्फा प्लस फोर। देखिए आपकी पांच संख्या हो गई, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। फिर उसके बाद पूरी संख्याओं का आप क्या औसत कितना है आपके पास, तेईस है। अब संख्या कितनी, एक दो तीन चार पाँच, सबको आपको मैंने सूत्र थोड़ी देर पहले ही बताया था आपको सूत्र कि पदों का योग बटे क्या होता है, पदों की संख्या होती है, तो सभी को जोड़ लेंगे और पांच संख्या है तो पांच ले लेंगे। अब जोड़ेंगे अल्फा, अल्फा कहते हैं एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच अल्फा तो पाँच अल्फा, फिर उसके बाद दो एक तीन, तीन छः, दो एक तीन और तीन छः चार दस, दस बटे पाँच बराबर आपको कितना आ गया तेईस, ठीक है। फिर आप इसका यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे आप, आप करेंगे तो पाँच अल्फा प्लस दस बराबर तेईस पंचे आपका कितना होता है, तो पाँच तेईस पंद्रह, पाँच दूनी दस एक ग्यारह, ठीक है। फिर ये दस आप उधर भेज दें, पाँच अल्फा बराबर एक सौ पंद्रह में आप क्या करें दस माइनस, जब दस माइनस करेंगे तो आपको कितना आ जाएगा यहाँ पे, देखिए यहाँ पे दस माइनस किया एक सौ पाँच आ गया, और ये पाँच जो है इसके नीचे भेज दीजिए, पाँच से काटेंगे इक्कीस आ गया, ठीक है। इक्कीस क्या आया, अल्फा का मान आया। उसने क्या पूछा, सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या अल्फा प्लस चार थी ना, अल्फा प्लस चार, तो अल्फा का मान आपका निकला कितना इक्कीस, और इक्कीस में चार जोड़ेंगे तो आपको कितना आ जाएगा आंसर पच्चीस, ठीक है। ये तो आपका जनरल मेथड है, मगर आपको अगर पेपर में ऐसे करेंगे तो कितना समय व्यर्थ हुआ आपको खुद दिमाग में आप जान सकते हैं कितना आपका समय चला गया। अब मैं जो आपको बताने वाला हूँ एकदम यूनिट ट्रिक बताने वाला हूँ, तो देखते हैं कैसे करते हैं यूनिट ट्रिक के बारे में। तो यहाँ पे लिखिए पांच क्रमागत, तो आप पांच लाइनें खींच लीजिए, एक दो तीन चार पाँच। अब उसने भैया क्या बोला, औसत कितना है तेईस। जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि औसत बीच का मिडिल वाला पॉइंट होता है, तो आप तेईस यहाँ पे मान लीजिए, ठीक। अब भैया किधर लगातार है ना, लगातार है कि नहीं है, तो बाईस के पहले, तेईस के पहले बाईस आई होगी, अब तेईस के बाद चौबीस आई होगी, पच्चीस आई होगी, इधर इक्कीस आई होगी। अब पूछा क्या भैया क्वेश्चन ने, बड़ी संख्या, तो बड़ी संख्या सबसे बड़ी क्या है पच्चीस। देखिए एक लाइन में आंसर आपका, एकदम मिनी सेकंड में आंसर कराते हैं हम, ठीक है। तो इस, इस वाले मेथड को देखिए, इस वाले मेथड को देखिए कितना समय लग रहा है आपका, आपको टाइम कम बचाना है दोस्तों, ठीक है। आगे बात करते हैं इसकी तीन क्रमागत सम संख्याओं का औसत छब्बीस है, सबसे छोटी संख्या बताइए। तो तीन संख्याओं में आप तीन लाइनें खींच लीजिए, अब औसत क्या होता है, मिडिल वाला, तो 26 हो गया भैया, 26 हो गया। अब लगातार है तो 26 के पहले 25 और 26 के बाद भी 27। तो भैया क्या पूछा है, छोटी संख्या पूछी है, जब छोटी संख्या पूछे पच्चीस आपका क्या हो गया, आंसर बराबर 25। कितना समय लग रहा है। और इसी प्रकार से क्वेश्चन आता है, यहाँ पे कहेगा तीन क्रमागत संख्याएं। अब यहाँ पे ये भी बोल सकता है भैया तीन क्रमागत सम संख्या या विषम संख्या, तो ये क्वेश्चन करने उसमें भी यही ट्रिक ऐसे ही लगेगी, बस आपको ध्यान रखना है सम है तो सम लेना है, विषम है तो विषम लेना है। चार नंबर आए, छह नंबर आए, आठ नंबर आए, दस नंबर, दोनों प्रकार की ट्रिकें मैंने बता दी है। जो ट्रिक अच्छी लग रही है आप वो ट्रिक को अपनाएं, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए भैया, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए, दोनों मेथड आपके सामने उपलब्ध है। देखिए दोस्तों टाइप थ्री हो गई है, अब मैं बात करने वाला हूँ टाइप फोर की। तो टाइप फोर देखते हैं क्या है। टाइप फोर, टाइप फोर समझते हैं हम लोग। टाइप फोर में यह क्वेश्चन आ सकता है आपका, तीन के प्रथम पंद्रह गुणजों का औसत बताइए। तो देखिए भैया तीन के प्रथम पंद्रह गुणजों का औसत बताना है। तो आप साफ साफ मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले ही फार्मूला एक बताया था आपका, कौन सा भाई, तीन के प्रथम करेंगे तो तीन छः नौ डैश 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 पंद्रह करेंगे पैंतालीस, ठीक। अब एक फार्मूला था, था last digit plus first digit by two, ऐसी कोई भी सीरीज हो एवरेज निकालना है भैया, ये फार्मूला अपनाइए और आंसर को अपने घर ले जाइए, ठीक है दोस्तों। तो कैसे करना है, लास्ट डिजिट, लास्ट डिजिट आपकी पैंतालीस है, फर्स्ट डिजिट आपकी तीन है, प्लस तीन करेंगे बाई टू करेंगे, पैंतालीस तीन अड़तालीस, अड़तालीस बाई टू काटेंगे चौबीस आंसर आपका। इस प्रकार से आपको करना था क्वेश्चन। अब जैसे इस दूसरा क्वेश्चन लिखा है नौ के प्रथम तेरह गुणजों का औसत इतना बताइए। तो नौ के, तो मैंने लास्ट डिजिट आपके देखिए नौ से लिख लीजिए नौ, फिर तुम्हारा क्या होगा अठारह, फिर लास्ट आपका कितना सत्ताईस। भाई तीन ही गुणजों की तो बात कर रहा है, तो नौ तीन का सत्ताईस, जैसे तीन के पंद्रह थे तो पंद्रह नहीं पैंतालीस, तो लास्ट में आपका कितना पहुंच जाएगा सत्ताईस। तो बात करते हैं लास्ट डिजिट की, तो लास्ट सत्ताईस है आपकी, एवरेज बाई निकालना है हम लोग, सत्ताईस थी, फर्स्ट आपका नौ था तो नौ ले लीजिए, बाई टू कर दिए, सत्ताईस और नौ जोड़ेंगे तो नौ सात आपका सोलह हो जाएगा, यानी छत्तीस बाई टू काटेंगे आपका अठारह एवरेज आ जाएगा। इस प्रकार से किस ऐसा ही क्वेश्चन जो आएगा आप आराम से कर लेंगे, ठीक है। अब बात करने वाले हैं अगले टाइप की, टाइप नंबर फाइव की। देखिए दोस्तों अब मैं आपको बता रहा हूँ टाइप नंबर फाइव की बात करने वाले हैं। टाइप फोर आप पढ़ चुके हैं, टाइप फाइव की मैं बात करने वाला हूँ। टाइप फाइव में देखिए क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, लगातार दस संख्याओं का औसत उन्नीस है, यदि प्रत्येक संख्या में पांच जोड़ दिया जाए तो नया औसत बताइए, ठीक है। तो बात करते हैं इसको, मैं थोड़ा सा आपको बढ़िया तरीके से एकदम समझाता हूँ, ठीक है। देखिए मान लीजिए दस संख्याओं का औसत, दस लोग हैं, मान लीजिए दस लोग हैं, ठीक है, दस लोग आपके पास हैं, छोटे छोटे दस लोग हैं, ठीक है।
ये ये देखिए आपके पास छोटे छोटे बच्चे से जो क्या है, दस लोग हैं, ठीक है। अब देखिए कहता है दस संख्याओं का औसत उन्नीस है। देखो दस लोगों के पास जो है क्या है, उन्नीस रुपए है, ठीक है, है कि नहीं है उन्नीस रुपए। तो कह रहा प्रत्येक में क्या करें, पांच जोड़ दिया जाए भैया। अब देखिए एक बात आपको समझिए, चाहे दस हो चाहे बीस हो चाहे पचास हो, अगर Average है तो सब में बराबर पैसे बटे हुए हैं, इस बात को आपको ख्याल रखना है। तो सब में अगर पाँच, अगर एक में पाँच रुपये बढ़ेगा तो सब में पाँच रुपये बढ़ेंगे, ठीक है। तो बात वही देखिए, बिल्कुल एक लाइन में आंसर कराएंगे, देखना है बिल्कुल एकदम चमत्कारी क्वेश्चन करवाएंगे एकदम, देखते हैं कैसे। तो लिखा है लगातार दस संख्याओं का औसत उन्नीस, तो भैया देखिए उन्नीस, दस के पास उन्नीस है कि नहीं है। फिर कह रहा प्रत्येक में पांच जोड़ दीजिए तो नया औसत बताइए। अब भैया प्रत्येक में पांच, एक को पांच मिले तो दूसरे को भी पांच मिले, भाई इसको पांच दिया तो इसको भी पांच, इसको पांच, इसको पांच, इसको पांच, इसको पांच, दस को बराबर पांच दिया कि नहीं दिया, तो सबका पांच पांच बटे ना, तो पूरे औसत में कितना बढ़ेगा, मात्र पांच ही तो बढ़ेगा भैया। तो उन्नीस सौ पांच चौबीस, यही दोस्तों आपका आंसर हो गया, कुछ नहीं करना था आपको भाई। एक में हमने क्या बताया, दस लगातार संख्याओं का उन्नीस है, चाहे जिसको पैसे दो, Average में तो उतना ही बढ़ेगा, पांच बढ़ेगा तो पांच बढ़ेगा, ठीक है। अब बात करने वाले छह व्यक्तियों का औसत ढाई किलोग्राम तब बढ़ जाता है जब पचपन किलो वाले व्यक्ति में क्या स्थान पर एक नया व्यक्ति आ जाता है, नया व्यक्ति का भार बताइए, ठीक है। इसका क्वेश्चन बहुत ही लंबा है, आप इसको करेंगे, इसके दो मेथड हैं, मगर आपको मैं यूनिक मेथड बताऊंगा। देखिए कैसे करना है, पलक झपकते हैं आंसर लेंगे। देखा छह व्यक्तियों का औसत कितना है, ढाई किलो है, ठीक है भैया। फिर आप पचपन किलो का वजन वाला व्यक्ति है, उसके स्थान पर क्या है, नया व्यक्ति आ गया, तो देखिए पचपन किलो वाले को ले लेंगे सबसे पहले, ठीक है, प्लस लगा लो। अब देखिए लिखा है छह व्यक्तियों का औसत कितना, ढाई किलो बढ़ जाता है, तो बस आपको क्या करना है, ढाई इंटू छः। अब ढाई इंटू पच्चीस छक्का कितना होता है भैया, डेढ़ सौ होता है कि नहीं होता, डेढ़ सौ तो पॉइंट लगा लेंगे, पॉइंट के बाद जीरो का कोई मतलब ही नहीं होता है, तो पचपन और प्लस पंद्रह सत्तर होगा जो नए व्यक्ति का भार होगा दोस्तों, ठीक है। इस प्रकार से कोई भी क्वेश्चन आए आप बिल्कुल इसी ट्रिक से करेंगे, आपका आंसर मिनी सेकंड में आ जाएगा, ठीक है। बात करते हैं हम लोग अगले टाइप की ओर, ठीक है। तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट टाइप की ओर। नेक्स्ट टाइप क्या कहता है, इस टाइप की ये टाइप कराने के बाद मैं सीधे rs agrwal की बुक से नंबर एक से लगा के पूरे अठहत्तर नंबर तक के पूरे सारे क्वेश्चन को कंप्लीट कराने वाला हूं दोस्तों, ठीक है। देखते हैं अगले टाइप की ओर। लिखा है पंद्रह लड़कियों का औसत चौवन किलोग्राम है, तो शिक्षक के आने पर दो औसत बढ़ जाता है, ठीक है। औसत कितना बढ़ जाता है, दो बढ़ जाता है, तो शिक्षक का वजन बताइए, ठीक है। तो देखिए लिखा है पंद्रह लड़कियों का औसत कितना है, तो पंद्रह इंटू चौवन, जैसा जैसा क्वेश्चन बताया जाए वैसे वैसे आप करते चलें। पंद्रह लड़कियों का औसत कितना है भैया? चौवन, ठीक है। तो पंद्रह लड़कियों का औसत कितना है भैया? चौवन, लिख लिया चौवन। अब कह रहा शिक्षक, अब देखो पंद्रह लड़कियां थी शिक्षक के आने पर, तो भैया पंद्रह लड़की और एक शिक्षक मिला के कितने हुए? सोलह हुए कि नहीं हुए? फिर कह रहा है औसत में कितना बढ़ रहा है? दो बढ़ रहा है, तो जो सोलह इंटू दो, सोलह दूनी कितना हो गया? बत्तीस। बत्तीस हो गया कि नहीं हो गया? बस बत्तीस, यही जो Average आपका निकला इसी में आप जोड़ दीजिए, यही आपका शिक्षक का वजन आ जाएगा। छियासी आपका क्या होगा? शिक्षक का वजन होगा। एक बार कैसे फिर समझते हैं, पंद्रह लड़कियों का औसत चौवन किलोग्राम है। अगर शिक्षक सम्मिलित होगा तो पंद्रह में एक जोड़ेंगे सोलह हो जाएगा, और औसत कितना बढ़ रहा है? दो बढ़ रहा है। अगर दो इसमें बढ़ेगा तो पूरे औसत में दो बढ़ेगा, तो सोलह इंटू दो, सोलह दूनी बत्तीस, और औसत में बत्तीस जोड़ेंगे, शिक्षक क्या होगा? शिक्षक का वजन क्या होगा? छियासी होगा, ठीक है। बात करते हैं पांच संख्याओं का औसत छब्बीस है, तो पांच इंटू छब्बीस, ठीक है। फिर लिखा है प्रथम दो संख्याओं का औसत कितना है भैया? तीस है। पहले तो देखो पांच संख्याओं का औसत छब्बीस है, तो छब्बीस इंटू पाँच, पाँच छक्का तीस, हासिल लगा कितना? तीन, पाँच दूनी दस, तीन तेरह, एक सौ तीस आ गया। टोटल कितना आ गया? एक सौ तीस। भाई पांच संख्याओं का औसत छब्बीस, तो टोटल कितना आ गया? मल्टीप्लाई करा लिया एक सौ तीस। फिर कह रहा है प्रथम दो संख्याओं का औसत तीस है, तो प्रथम दो संख्याएं ले लीजिए, उनका Average कितना है? तीस, तो तीस दूना कितना हो गया? साठ हो गया। फिर बात करते हैं और अंतिम दो संख्याओं का औसत सात है, तो दो ले लीजिए, तो दो इंटू सात, सात दूनी कितना हो गया? चौदह। अब देखिए क्या करा, तीसरी संख्या बताइए। अब देखो ये पूरा Average कितना है? पाँच, पाँच का कितना है? एक सौ तीस। अब दो प्रथम की, दो लास्ट की, अब इन दोनों को क्या करेंगे? जोड़ लेंगे, तो दो दो कितना हो गया? चार हो गया कि नहीं हो गया भैया? अब इधर जोड़ेंगे तो चौहत्तर हो जाएगा। अब देखिए पाँच में से क्या करेंगे, चार को हमको क्या करेंगे? माइनस करेंगे, तो एक जो बचेगा वही अपनी क्या होगी? तीसरी संख्या होगी भैया। तो देखिए एक सौ तीस में से चौहत्तर घटाएंगे, इससे से इसमें घटाएंगे, तो दस में से चार गया बचा छः, यहाँ पे बारह बचा, बारह में से सात गया कितना? पाँच। यही आपका क्या तीसरी संख्या हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। जय हिंद दोस्तों।